हेलो स्टुडेंट्स गुड मॉर्निंग एक बड़ आपका फिर से CLC के यूनिक प्लेटफॉर्म गुरुनिती में स्वागत है आज अपन बेट आपना गुरुनिती का सॉलिड इस्टेट केमिस्ट्री में 14 गुरुनिती शूट करने जा रहे हैं माहने में संजय अगरवाल और मेरे साथ है ओपी सर तो गुरुनिती के काफी कॉंसेट्चल चेप्टर है बहुत सी इंपोर्मेशन आपको इसमें ध्यान रखने पड़ती है किये कैसर क्वेशन नमर पास करें स्कार्ट सर जी सर क्वेशन नमर वन बोलता है क्रिस्टलाइन सॉ अब क्रिस्टली और तो आपको इससे रिलेटिड बात कर हूं तो अपन यहां पर क्या देख रहे है कि अपन को डिफरेंस देखना है सर प्रिस्टली डोस के लिए अपको क्रिस्टलाइन सॉलिट जिसे अपन टुरू सॉलिड बोलते हैं और आम और पस सॉलिड जोपना प्रकिक्ण होते हैं भो लॉंग रेंज डिस्टेंस बनाते हैं पढ़ी से लिया के इसमें से जल्दी बागी नहीं करें कि अपना ख्यालत होज़ा है कि यहां से फूच्छ रहा है क्रिस्टली और ऑंक्रिस्टली तोस डिफरेंस किस पॉंट के बेस्ट पर कर रहा है पॉर्स्ट पॉइंट बोल रहा है, all crystalline solids contain anion and cation, तो अपन जब crystalline और arm of a solid की बात करते हैं, तो anion and cation की भियाओं के कोई difference नहीं बतारे हैं, तो यह option तो नहीं बनेगा सर, जी सरुछाइए, जी सरुछाइए, all crystalline solids have a long range order, while arm of a solid don't, तो सही बात है कि crystalline solid में जो अपनी व्यवस्ता होती है, अनिजमेंट होता है, long range order होता है, और जबकि arm of a solid में short range order होता है, तुसार इसका मतलब अपना second option यहाँ पे correct होना चाहिए, और यही अपन से पूछाए, तो अपना इदर answer आजाएगा second option, चले सब आगे, जेके से next question पे, next question है, match of the following column first and column second, column B और A के इंदर आपको match करना है, तो इधर nature of solid दे रहका है और इधर solid का type आपको दे रहका है, इधर थोड़ा सा मैं आपको बता दूँँ कि यह अपन को nature of solid दिया है, actually that is the type of crystalline solid on the basis of intermolecular forces, मतलब जो उनके बीच में attraction forces हैं, उस भीहाँ पे crystalline solid को अपन मेंली 4 types क्लासिफाय कर रहे हैं, जिसमें आपन वंडर्वाल, ironic, metallic and covalent भीहाँ पे बात कर रहे हैं, तो वंडर्वाल force क्या बहुत ही weak force होता है, जितनी भी type के force होते हैं, and bondrobile force इसमें कौन से पाई जाएगा, तो यहां पे बात कर रहे है现在, if we can reduce orification of a force , जिसमें नहीं के बात करा हैं, and this means the body of decid ant به से ल सथ हैं, आईनिक की बात हैं, तो जहां पे बात बात कर रहे हैं, जहां पे अपन बहुते हैं, नयुक्त के लिए नहीं की अचया है तो आपकी पास होना भुजबर है तो डोन की आपकी पास किरूं से नहीं के लिए पैस ट। तो फर्स्ट के अंदर हो जाएगा क्यू और सेकंड के अंदर हो जाएगा एस थर्ड के अंदर हो जाएगा पी और मतला इसका सर सेकंड ऑप्शन करेंट तूना जी सिंपल NCRT में भी अपने पास डिरेक्ली दे रखा है जहां पर क्लासिफिकेशन आप सॉलिड देखते हैं उ आपको मैं थोड़ा सा यह यार दिला दूँ, अपने पास में seven crystal system होते हैं, जिसमें अपन unit cell को six parameter के भियाओ पे divide करते हैं, जिसमें three edge length की बात की जाती है, edge length, जो आपन किनारे के लिए बात कर रहे हैं, और three उनके axial angle होते हैं, edge length को, जैसे अपने कोई unit cell के लिए बात की, तो यह angle beta, यह angle gamma, तो a, b, c, alpha, beta, gamma में क्या relation है, उस accordingly अपने total seven crystal system बता रहे हैं, समझ बाती हैं और इन seven crystal system को जब अपन check करते हैं, तो उसमें more than one type of unit cell हो सकती है, जिसमें अपन SEC, BCC, FCC, FCC और ECC की बात करते हैं, यहाँ पे SEC unit cell का मतलब, जो आपने पास particles हैं, वो केवल unit cell के corners प BCC unit cell की बात करो, तो बहाँ पे particles corners पे होता है, as well as body center पे होगा, जिसे अपन हिंदी में काय विकर्ण होते है, body center, FCC के लिए बात करें, यहाँ पे particle corners पे होता है, as well as face center पे होता है, जिसे फलक केंदर के लिए बात करते हैं, यहाँ पे काय केंदर पे होता है, body center, ECC में अपन कोई भी दो समानां तक जो फेस सेंटर होंगे वो होंगे मतलब कोई भी दो पैरलाग प्रेसेस के लिए और कोर्नर्स पी तो ही है जी सर तो इन सेवन क्रिस्टल सिस्टम को जब अब चेक करते हैं तो किसी में BCC किसी में ECC किसी में FCC होता है तो इस अकॉर्डिंगली टोटल 14 क्रिस्टल बनते हैं अपने ड्रेविस साइंटिस का नेमे जिसने अपने को यहाँ पर बताया था इस अकॉर्डिंगली अपने पास में एक टेबल होती है जिसमें अपन क्यूबिक, हेग्जागोनल, पेट्रागोनल, उसके बाद प्राई क्लिनिक, मोनो क्लिनिक इस इसके लिए बात करते हैं कि यहाँ पर आपका जो अल्फा और गामा है वो तो 90 डिग्री होता है बट आपका वीटा 90 डिग्री नहीं होता है तो इसके अकॉर्डिंग से अपना कॉंसा ओक्शन करेक्ट हो रहाएं इसके साथ ही सेवन क्रिस्टल सिस्टम और ब्रेविस क्रि इसके साथ होता है यहाँ पर इसको पूरा 3D में दिन करना पड़ेगा उसके बिना काम नहीं होगा तो थोड़ा सा जैसे अपनको ओपी सर ने बताया कि प्रिमिटिव यूनिट सेल था मतलब आपका रहें जी सर्थ मतलब वहाँ पर जैसे मैं यादी इसको यूनिट सेल को थोड़ा सा बना लूँ जिससे अपनको थोड़ा आइडिया हो जाए वैसे सर अपन इसको इमेजिन करके चलेंगे कि जैसे जिस रूम में बैठे हैं उसके अकॉर्डिंग इमेजिन करके चलें जोड़ा अपना जब्री सॉल्ट होगा तो यहाँ पर पार्टिकल्स केवल औ सब्सक्राइब और उसके बाद मैं सबसेंगे और फिर बात करेंगे अपन सबस्क्राइब नियर्सके लिए дал लिए उसके लिए मैंने बात की किया नियर अजिस्टरों सबसे और वाला आटम होगा इस एटम के लिए दिस्टरंस होगी क्योंकि अपन एजलेंग जितने भी solid state confusion करेंगी वहाँ पे एजलेंग ए लिए ए कंसीडर करके चालेंगे अब मैंने बात की कि एक corner पे particle यह है इसी पे मैं बात कर रहा हूं इसका face diagonal जो है इस face diagonal के लिए बात करूं तो मैस की trigonometry के according बात करेंग तो face के diagonal जो होता है उसके लिए अपने पास distance होती है root 2 है यहां पर पाइथागोरस प्रमे जो अपन से बच्चों में करते थे की height square और जो भी अपन करते थे basis square यहां से यह आ जाएगा root 2 है तो अपने बोला पहला particle तो उसी edge का second corner that is a second particle उस corner particle का diagonal that is root 2 है थर्ड कौन सा और चेक कर सकते हैं अपन यह वाला देखेंगे तो यह भी यह आएगा तो कोई मतलब ही नहीं है अब अपन बात करें body diagonal मतलब जैसे मैं इस room को consider करके चल रहा हूँ तो एक particle इस corner पे है तो दूसरा particle सामने वाली face का bottom वाला तो यह क्या बनेगा अपका body diagonal तो अपने क्या बोला एक particle सामने वाली face का यह है तो दूसरा particle back वाली face का नीचे वाला particle मतलब इसकी बात कर रहा हूँ that is the body diagonal और body diagonal क्या होका है root 3 यह थोड़ा मैस का है यह अपन को उसके अपन को calculate करना पड़ेगा तो सर अपके according first nearest item है वो क्या होगा a distance बिल्कुल सबसे कम distance होगी और second nearest atom होगा यहां पे तो यह होगी root 2 यह बिल्कुल और जो third nearest यह होगा और यह distance क्या होगी root 3 body diagonal distance root 3 और सर अपन इसको distance के according देख भी सकते हैं इसका coefficient 1 इसका 1.414 और इसका 1.732 तो यहां पे अपन को continue first second third पूछा है तो अपना इसका first option correct होगा अच्छा question है यह विड़ा आपको BCC और FCC में भी चैक करना थी है क्योंकि इस ट्यप्य क्व next question देखते है क्यों सब्सक्राइब करना थी क्या करना है आपको left करना है थी कह एक्सेप्ट वन गोर्न यानि सभी एक और सापको नहीं लेने जैसे कि सबने बता है कि एक यूबिक यूनिट सेल में क्या होते हैं एक कॉर्नर सोट है ठीक है एन बी एटम भी है और जो सी एृटम है वो कहा पर है बोड़ी सेंटर ये क्या अपर है बोड़ी लेकले लेकिन ऐक को क्या है आपको left करना है तो कितमा लेंगे तो 1 by 8 into 7 तो यह कितना हो जागा 7 by 8 हो जागा बिटा यहां पे सर क्या बताना चाहरा है आप इस चीज को पकड़ें अपने बोला है कि 8 unit cell से अपना एक पूरा crystal बन रहा है लैटिस बन रहा है यहां पे एक unit cell के corner की बात करूं तो वो 8 rooms में contribution देगी सर लेकिन मैं particular इसी room में उ तो अपन generally करते है 1 by 8 into 8 that is equal to 1 that is the total number of atom in which atom are situated at the corners लेकिन आज एक corner atom left है मतलब यहां पे आज total 8 नहीं है 7 items है तो यहां पे आगया 7 by 8 फिर अपन बी के लिए बात करें जैसा सन्ने बताया फेस सेंटर पे है एक unit cell का यदि फेस सेंटर की बात करें तो अपन बोलते हैं एक particle द अपनी सामने वाली फेस सेंटर इस वाले के लिए भी है पीछे वाले unit cell के लिए भी है कितने unit cell में contribute कर रहा है 2 में और एक room में एक unit cell में कितनी faces होती है 6 तो यहां से सर अपन बात करें तो यह कितना आ जाएगा 3 आ जाएगा और फिर सर ने बताया body center body center unit cell के midpoint में बात कर र में तो आएगा आएगा आपके पास 7 by 8 और B आएगा 3 और C आएगा बर इसको simplest form में अगर करना चाहें तो 8 से multiply करते हो तो A 7 B 24 और C 8 जैसे सान्य ने बताया simplest formula कुछ है और साथ में याद रखें बिटा कभी भी ratio में formula नहीं छोड़ते हैं क्यूंकि atoms कभी ratio में नहीं होता है तो third option is correct चाहने सार next question बोलता है a solid has a structure in which w atom are localated at the corners corners की बाद किये तो सर ये अभी अपने पीछे discuss भी किया है दुबार भाद की करेंगे one by eight into total eight that is equal to one next बोलता है o atom at the center of the edges अगे इसेंटर की बात की है जी सर आपने बात करें इस unit cell में एक जो unit cell होती है उसमें total 12 edges होंगी कैसे edges होंगी अपन बेटर है इसको room के according consider करें वैसे मैं आपको भी diagram मना हूंगा लेकिन diagram से बेटर है अपन रूम consider करते हैं तो उसमें आपने को थोड़ा अच्छे से समझ में आता है जैसे अपने इस room की बात की तो ऊपर वाली एक एजे सेंटर में जो होता है वो चार उनिट सेल में कंट्रीबूट करता है और एक यूनिट सेल में टोटल एजेस कितनी है ट्वेल एजेस देखो वन टू थ्री फॉर फाइप सिक्स सेवन एट नाइट टैन इलेवन ट्वेल तो यहां से अपन करेंगे कितना आ जाए रहा साथ और आगे बोलता है सोडिया अटम एट दी सेंटर ऑफ क्यू सेंटर का अंड़ परसेंट को सेंटर वाल लिजे ये एन ए तो यह किवाल इसी यूनिट में होगा जैसा सन्ने बताया इंड़ परसेंट अक्युपेशन है यहां पर ने के लिए बात करेंगे वन बाइवन इंटो वन तो यहां से अपने पास मैं सर्स फॉर्मूला आएगा एन एट वन है डवी ओ ट्री तो अपना सर इसका आप सर क्या हो जाएगा सेगंड आप सरी करेक्ट हो जाएगा चलें सरा आगे सोडिय मेटल किसलाइज इंबोडी सेंटर्ड तुव तो देखो बच्चो बडी सेंटर क्युपिक निट्ट सेल है इस बीसी सी में अटम्स कहां पर होते हैं सभी कॉर्णर पे जैसा कि संन ने बताया और बोडी के सेंटर पर उन पर इसमें आपको तैंट एज्ज लंद ए और स अपने बोला Body Center जीएसा इसा रहा है सराआए सटार जब हे बोडि सेंटर के लिए पार्टिकल बोडि सेंटर के लिए जब पार्टिकल बोडि सेंटर पे है तो अपनों को इक है यहां से अब आपको सियारे की लिए प्सक्मा क्या होता है उसको पर चेक करने लेते हैं जिसार कि से यूनिट के बोड़ी डायगनल की बात करें तो बॉड़ी डायगनल में रिलेशन होता है रूप 3 है अब यहां पर कितने स्पेर्ड होंगे एक यह इंच में आएगा एक 4R हो जाएगी सर यही यहाँ पर important था यह एक चीज अपन को याद रखने है total 4R root 3 की equal हो जाएगी root 3a body diagonal distance तो सार मैं यह भी बोल दू आज साथ साब बच्छों को कि जब भी किसी unit cell में पर body diagonal की बात करेंगे तो root 3a होगा और face diagonal की बात करेंगे तो root 2 वे आएगा यह तौनों चीज़े याद रखने तो आपको इसमें radius कुछी है तो radius is equal to क्या हो जाएगा सार में जैसे root 3a upon 4 एक ही value आपको question में given है तो आप पूट कर सकते हो root 3a की जगा पूट करोगे 4.29 angstrom upon 4 जब इसको आप बच्छों परोगे तो इसकी value क्या है एगी 1.86 angstrom थोड़ास आप ऐसे भी आप कर सकते हैं कि इसका मतलब 1.73 इससे 1.something जाएगा तो इससे थोड़ास आगे बढ़ा होगे जहीं है बच्छों की तरह पूरा बाग और डिवाग और यह चालू कर दिया आपको आपको एप्रोक्सिमेट कलिकुलेशन चेक करने होगे तो यहां से सर अपना अंसार फोर्थ ओप्शन होगा चले आगे सर नेक्स्ट प्रेशन देखते हैं क्यूसर नमर एटर रेशियो पैकिंग एपिसेंसी एप्सी सी एंड सिंपल क्यूबिक यूनिट से इस इसके 74 पर से इसके इसके सेवंटीफोर परसेंट पे एक्टम्स ऑक्यूपाई जीशन प्रेशन चेट इस बात कर रहें संकुलंग शंता हैं कि किसी यूनिट सेल में एक्टम्स ने कितना वॉल्यूम अक्यूपाई किया है पूर्य यूनिट सेल का ड़िट इस दा पैकिंग इसऑः और की फ्रेक्शन पर के यहां प currently बढ़ा टर्यकल्स पे असेट है अहां पर अको laborator वाप करते हैं वहां पंकुं अब्रक्षा जो मिलता है वहां पने सट्शी अ परसेंट और SEC में मिल रहा है आपने को 52.4 परसेंट ऐसा ही होता है सर अब इस क्वेश्चन में में थोड़ा सा यह ज्यान रखिए ओर्डर क्या दिया है ओर्डर आपने गढ़ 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 दी तो दिक्कत आएगी तो जैसा आपन यहां पर देख रहे हैं अपन को बोला है एप CC, PCC और अपर को बोला है SEC सरल गनिये, सिंपल क्यूबिक का मतलब SEC यहां पर सर अपन बात करें इनके लिए तो मैं बोल दू 0.74 परसेंटेज की नहीं बात करों प्रेक्शन की बात करों यहां पर 0.6 और यहां पर 0.52 लेकिन आप्शन अपर को इस अपर इस अपर इस को simplest value में change कर लेते हैं तो अपने पास सर यहां पर maximum value जो है उसका divide लगाते हैं तीनों में 0.74 का divide लगाते हैं जैसे ही मैं 0.74 का divide लगाया इसको तो देखें जर अपन को थोड़ा सा क्या मिल रहा है यह कटे का कैंसी लोगा बनाएगा जी सर यह देखेंगे अपन तो यह बं हो रहा है यह अपन चेक करेंगे यहां पर तो यह अरॉंड आपका आएगा 0.70 तो इसके accordingly अपन बात करेंगे तो यहां के सर अपना इसका option करेक्ट होना चीर फॉस्ट को थीक है तो question में ऐसे नहीं है कि हमको तो यही पता है सर यही होना चीर options के according भी कई पार आपको decision लेन बोडी डागनल आर रिमूव देन न्यू पाकिंग अपे सिंसी ओप सॉलिट बोड बी सर बहुत अच्छा कुछ्च्छन ने सर इसका थोड़ा सा मैं आपको एने सील के लिए बच्चों को संधाना चाहूंगा एने सील किस्टन में सर अब बात करते हैं जब इसको चेक करते तो सर यहां पे जिएल माइनस तो कॉणर्स पे आता है करें और साफ में पे बोला और साथ में प्रेस सेंटर पर बोला को अखी सेंटर में बोला तो यहां से अपने पास में आलाया है जो आगा है जो बच्चों याद रखें, जो बनते हैं, वो एक तो एज़ सेंटर पे बनते हैं, और एक बोड़ी सेंटर पे बनते हैं, जब तक अपने कोई भी रिमूबल नहीं किया एटम का, तब तक N.A.C.L. फोरफॉर एटम्स थे और यहां पर इहां पे इंक लिए जो पैकिन फ्रै वो अपन को बता दिया है कितना 79% किलियर होती है बात अब इसके अपन को बोल रहा है कि अब मैं CL माइनस एकम की बात करूँ मैंने वन वोड़ी डाइगोनल हटाया है वन काय विकर्ण हठाया है काय विकर्ण का मतलब दो तो कॉर्णर चले जाएंगे तो आज 6 कॉर्णर बढ़ जाएंगे तो यह पेस सेंटर अपना एज़िटी सा जाएगा तो यह ना से सर अपन में देखे 15 बाइग वहीं एने प्लस के लिए अपन बात करें एज सेंटर पर तो कोई फर्क नहीं पढ़ रहेंगा लेकिन जो बॉड़ी सेंटर है वह जब अपन बॉड़ी डाइगोनल हटाएंगे तो बॉड़ी सेंटर हटाएंगे तो साप में यह वाला अपना जीन हो कि इस केस में मुझे पर्सेंट नीटा लिकालना है कितना होगा आज मैंने एक्टम्स की बात करना चारहें अब अब थोड़ा सा परसंटेज जो अपन बात कर रहे हैं एफिशेंसी उसका मैं फॉर्मूला लिखके अपन इसको एक्स्प्लेइन करते हैं से क्या एगा उसकी क पेज खाली कर ले उसका अपन बात कर लें इस पर बात कर रहे हैं फोड़ा सा यह रफ कर लेते हैं यह रहने लेते हैं सब तो अपने यह आपके पैकिंग एफिशेंसी के लिए फॉर्मूले की बात की है अपन क्या बोलता है एंटम्स के द्वारा जितना वॉल्म इसका वॉल्यूम हो जाएगा 4 by 3 by RQ, R का N A+, तो यह R N A+, का Q, सही बात असर? जी सर, दूसरा आपन बात करें, total atoms बात करें, तो N A+, से साथने C L- जी सर, C L- के लिए अपने क्या बोला, 15 by 4 particles है, जी सर, इंटू 4 by 3 by RQ, C L- इसका Q, अपन में सर, आजाएगा, total volume unit cell का, और unit cell का volume A, यही site है, उसकी, edge length है, AQ, percentage लिका लाना है, तो अपने इंटू 100 कर लेंगे, इस तही बात है सर, अब सर, अपन को यहां पे एक तो A और R को relation में लेकर आना, तो कि अपन को इसको calculate करना है, तो सर, मैं यहां से N A C L के ल R C L minus 0.414 होता है, तो यहां से सर, R N A plus की जगे में क्या पूट कर सकता हूं, R C L minus into 0.414, बोलिए सही बात है क्या सर, और सर, N A C L के crystal को यदी मैं check करूं, unit cell को, तो अभी अपने क्या बोला, corners पे तू C L minus है, और edge center पे, N A plus है, साथ में face center पे C L minus है, body center पे N A plus है, मतलब N A plus इस बना रहा है, तो यहां से सर, मैं यदी बात करूं, दोलो, कैटायर और N A N के बीच में कितनी distance है, तो अपन क्या बोलेंगे, R N A plus, plus R C L minus, सर, इस distance के लिए मैं बात करना चाहरा हूं, वो क्या आजा थी, A by 2, तो यहां से सर, A क्या आजा थी, A by 2, तो यहां से सर, A क्या 0.414 into R C L minus, कर सकता हूं सर, तो सर, जैसे अपने 0.414 into R C L minus किया, वो 1 set हुआ, 1.414 आजे, और 1.414 बच्चो, root 2 होता है, तो यहां से मैं बोल दू, A हो गया, आपका 2 root 2, R C L minus, बोलो सही बात है कि सर, यहां से सर, यह कुछ आपनको important relation में दे, अब सर, कुछ भी नहीं है, इनको calculate करना है, तो बागी अपना मामला सेट हो जाएगा, तो एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं, सब किस अकॉर्डिंगली है, उसको फिर आपन calculate थोड़ा सा करके लिखेंगे, तो यहां से मैंने percent Nita लिखा लेकी कोशिश की, तो मैं N A plus की जगे C L minus कुट कर रहा हूं, तो मैंने बोला, यहां से 3 into 4 upon 3 pi, आर की जगे क्या, N A plus की जगे, R C L minus into 0.414 का कुट, 0.414 का कुट, और R C L minus का कुट, प्लस 15 upon 4 into 4 upon 3 pi, यह already R C L minus का कुट है, into 100, ऐसा ही है सर्च, अपन में A की जगे अपने क्या लिखा है, 2 root 2 R C L minus, तो A का क्यूब, तो 2 root 2 का क्यूब करूँगा सर में, तो 2 root 2 का क्यूब करेंगे, तो अपने डायरेक्ट लिख लिए 2 root 2 का क्यूब, और R C L minus का क्यूब, तो इसी मैं कैलकूलेशन करूँ, तो यह R Q common आएगा, और common आके इससे cancel out हो जाए, अब सर्था अपनको इ तो इसकी चेक तरनी पड़ेगी, कैसे हो जाए, तो सर्था कैलकूलेशन है, तो सर्था करके देखेंगे, तो सर्था थोड़ा सा अपने बद पीछ वाली स्लाइट पे चलते हैं, तो इसका अपन को सॉल्ट परने के बाद में, जो बटा, आंतर मिलेगा, वो अराउंड मिल तो सर्था की वैसे एफिशेंसी 79 परसेंट है, बोलो सही बात है क्या है, अब इसके अपने जब कुछ एटम कम किये हैं, तो अपन को पता लगा, दो तो कॉर्णर के एटम गए, और एक बादी सेंटर गया है, तो सर्था इसकी एफिशेंसी कम होनी है, यह तो बात सही है, करते हैं, बलकुल एक हैं, इसका अपन्स गया, पिसनी कम होगी, लेकिन कम होके भी एसनी नी होगी, कि कम होके 60 एक 80 जाया, उसका थोड़ी से कम होती है, और थोड़ी से कम का मतलब यह आएगा, तो इसके इसका रिटार जुगार भी अपन बात कर सकते हैं, शौट ट्रीग तो इस की पैकुट प्रिसंसी किया होगा, पैकुटल स्षप्रमीकी किया है, टो ये जो सर्क्राइय को इस संब वाले उन्होंने 1 cosmic 4 पार्ट की रिखा है, गांगा, शोलिए करने ँर दूद काे रहते है इसका एडिया जो आ रहा है तो पाया इसको आ रहा है तो यह एक स्पेर तो यह हुझा आ盡 है का तो यह पर kangस पर बाद करोंगे तो पर सेंट की बात करों कि इस अपर टूछलाइटम कितने हो इपने पास में तूल अपने अब आज भोई बात 2D system है तो आ वोल्यूं में एरि अपना यूरिट सेल है उसका वॉल्यूमी एरिया और स्क्वायर का एरिया क्या आप है सर्थ ए स्क्वायर एस्क्वायर आप कैसे निकालोगी वह यह प्रफ्रिय ना इस्टेंस क्या हो जाएगी 4R क्यूंकि जैसा कि संजे मता है इसकी आर यह टोटल कितनी हो जाएगी 4R अपन रूट 2 तो सर एल बोलो ए बोलो एक ही बाग है सर उसको थोड़ा सा फ़ल सॉल्व कर लेंगे तो आपका एल बोलो या ए बोलो या आपका आजाएगा 2R कैसे सर्थ तो यहां से ए को मैंने रिप्लेस किया तो अपना यह क्या एगा 2 इंटू पाई आर स्क्वायर ए इस 2 से यह 2 चला गया 5 by 4 मतलब 3.14 का 4 पार्ट तो सर अब इसके लिए बाग है जब इसको आप काल्कुलेर करोंगे पाई के विलोग इतनी होती 3.14 अपन 4 तो यह क्या हैगा अप्रोक्सिमेटली क्या है 0.75 यानि 2nd option ही क्राएगा परसंटेग लिकाना तो इंट से बैट इ क्यूश No.11 है how much percentage of edge length remains unoccupied in given square units है ? बहुद रचा question है edge length जो unoccupied लही है जल्दी जल्दी में occupied point है जानी इस लेंज की बात कर रहे है जो अनुक्यूपाइट यह बिल्कूल सही बात तो यह कितनी हो जाएगी a-2r भाई अपने आज एज लेंज को एन मान लो है बार बार आपने ए मान रहे है इसलिए अपन यह लेके चल जाएगी तो यह radius r हो जाएगी इसको total मैंने क्या ले लिया सबता है ले लिया तो यह जो distance है अनुक्यूपाइट वो क्या हो जाएगी a-2r जो अलक्यूपाइट है जो ना गेरा हुआ भागे तो अपने बोला इसके लिए a-2r ना गेरा गया भागे इसका अपनको एज लेंद्ध क्या जाएगा है टोटल एज लेंद्ध है एंटू क्या जाएगा सर अब आर और यह में रिलेशन अभी भी सर ने आपको बताय जाएगा है कि यह आप यह आप यह आपन फॉर यह अपन बोले सर एपन तो यहां से अपन बिल्कुल तो यहां से अपन इसमें वैल्यूज कूट कर लें a-2r की ज़ए अपन ने पूट किया यह अपन तू रूट टू इन्टू हंड्रेट तो कि परसंटेज लिकालना है अपन ए फिर ए कॉमन आपके कैंजल आउट होगा तू से टू गया एल्सेम लेके सॉल करेंगे तो 1-1 अपन रूट टू अपन वन इन्टू हंड्रेट या मैं बोलो इसको रूट 2-1 अपन करोंगे तो इस कांसर राएगा 29.27 परसंटें फर्स्ट ऑप्शन इस क्रेंट चले सर आगे क्यूसर नम्मर ट्वाइं की बात करें है बोलिए सर ए कंपाउंड इस मेड़ अप टू लेमेंट एक्स अडवाई एक्स अडवाई एक्सलाइज इन एक्यूबिक अरेज्मेंट कि एक्स उक्पाई ओल पॉर्नर्स की के पोजिशन वाल वाई ओक्पाई बोडी सेंटर इफ एज लेंद इस फोर अगेस्टों एंड एक्स वेट आपको दे रहे हैं डिटमाय देंसिटी देंसिटी वह बच्चों इसमें क्या दे रहे है एक्स अटम है वह कहां पे है कोर्न इस सभेघू कोर्नर्स की बताया कितंअ मी वाई अन्टो आ इन्टो ऑदि सेंटर सर यह मेजिए ख्यां से बन रहा है यह एपक्रणर चाय के फिस्टेक्चर इए ठीक है बच्चों के लिए आपन बात करें हैं दोनों अटम्स तो बन बन हैं मैं पूरा से फिसे आंड़ियो कराए तो यह काम की चीज़े पस काम की चीज़ी सर यह है बच्चे क्या करते यहाँ पर तो अपने अपने पास में मजैड तो यहां के अपन बात कर रहे है, M आएगा molecular mass, जो आपने सर ने आपको बताया 60 plus 9, तो दोनु point कर लो, तो कितना जाएगा, 150 और total number of molecules 1, क्योंकि आज molecule के लिए बात कुछी है और आपको edge length A देर के अंगस्ट्रोंग के अंदर लेकिन इसको आपको gram पर cubic centimeter देर के अंगस्ट्रोंग के अंगस्ट्रोंग करना है तो सर अपनको पता है, 1 armstrong अपना 10-2-8 cm होता है तो इसको मैं सर बोल सकता हूं, edge length को 4 x 10-2-8 cm जैसे इसका मैं cube करूंगा, तो 4 का cube आएगा 64 10-2-8-3-24 तो 6.02 x 10-2-23 सर इसका एक्रोक्सिमेट अपन कैलकुलेशन करके इसको सॉल्व कर ले सर इसमें यहां पर अपनको CGS system के लिए याद रखना है जो अपनको options के according बात की है तो सर थोड़ा सा अपन इसको रफली भी सॉल्व कर सकते हैं वैसे ही कर सकते हैं इसको सर एक बार के लिए मैं 60 मामनू 60 x 6 यह सर 360 आजाएगा वोड़ा सा ज्यादा चलोगे 370-380 तक आएगा 384 आएगा 384 आएगा और उपर है आपने पास में 150 इसको भी अपन कैंसे लाट कर देते हैं तो यह 3.90 के अप्रोक्सिमेटल आएगा हाँ जो भी कैलकूलेशन आपन बिटा कैलकूलेशन वगर एक बार देख ले न उसका मुस्टेख नहीं करने हैं यानि कि फॉर्ट ऑक्सन इस क्रेकर चले सर आगे क्यूशन नमर्ट 12 है इसमें मैं आपको एक थोड़न सा चीज बताऊंग। अच्छा क्वेशन है यहां पर मैं आपको दो अच्छे-च्छे फॉर्मूले पर बताऊंगा एक तो देंसिटी का फॉर्मूला अभी जैसा सन्ने बताया यह फॉर्मूला अपन देखें तो question में अपन को molar mass नहीं बताया जैसे की बात कर रहा है यदि question में molar mass नहीं बताया और अपनको number of unit cell पूछ ले तो अपने पास मैं direct number of unit cell का एक फॉर्मूला होता है यह formula तो इदर applicable नहीं हुऊ तो अपनको number of unit cell के लिए बात कर रहा है तो अपन ये बोलेंगे total number of unit cell है total number of unit cell उसको check करूँ जब अपनको molar mass नहीं दिया formula होता है w upon a3 t actually formula कुछ भी नहीं है अपने बोले है unit cell का volume जो भी अपन बात करें कितनी unit cell है तो यहां से अपन number of unit cell चेक करें आज अपनको मास दिया है इसका 108 गिना ए वोई बात CGS में बात कर रहे हैं तो 300 Pm याद रखिए का 1 Pm 10 दू पावर माइनस 10 cm तो इसको अपन गोल सकता हूं चेक करें number of unit cell तो इसको cut करेंगे four times जाएगा और यहां से सर अपन यह देखेंगे तो यह कितना आजाएगा four into 10 to power 23 शही बात है का सर बिल्कुल सही यह number of unit cell है अब अपन को आज बोला है FCC तो आपको बेटा पता होना चाहिए FCC में आपन बात करते हैं तो one unit cell जो होती है one unit cell total atoms जो रखती है four atoms जो रखती है जी सर आज unit cell कितनी है four into 10 to power 23 तो कितने आएगे four upon one into four into 10 to power 23 जिसको असर सौल परेंगे तो 1.6 into 10 to power 24 that is the total number of atoms यानि कि fourth option is total unit cell पूस्ता तो यह आपका एक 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 उनिट तो इसको फोर से मुल्टिप्लाइब करेंगे तो इस तो टोट्र नमबर उनिट चलें सर आगे next question की बात कर रहे है next question अको बोल रहा है जेखो sir मुझे यह एक टू टाइप श्टेक्चर है उसमें पूरनियस नमबर देख की लगँ रहा है किषि एक टू टू टाइप का स्टेक्चर हो और इसमें केल्सिंब क्या है केल्सिंबलस त्वाइल है वह काहां पे रहेगा एप सीच सीच सब को पता है सभी 다इख सब क जो टेटराइडलवोइड है उनमें क्या रिलेस्न होता है तो टू ताइमस नुम्र आपटम इसकर बात करें एक टोटल वर एकटम है अपने पास में तो ओक्टाइडल वाइड तो फूर यह हों ने अपने एक पूंदे तो क्या पूचा है कि वर्ट परसेंटेज ओप्टा ए यही बहुत important concept है कि octahedral void ही नहीं, इतना परसंटेज कितना होगा? 0 होगा? 0 होगा, तो इसका 0 इसका मतलब यहां के ना उफ दिस की बाद हो इनिक फॉर्ट ऑप से निच करेया देगा देगा अपन जल्दी-जल्दी में यह नी void है तो tetrahydral void है यह देखो tetrahydral है, लेकिन बात octahedral की ताब है क्यों सर्को आप अच्छी से पढ़े हो जाओ चाले सर आगे नेक्स्ट क्वेशन की बात कर रहे है, नेक्स्ट क्वेशन बोल रहा है a solid is formed by two elements P and Q, okay यहाँ पे बोल रहा है, element Q forms cubic close packing Q का मतलब cubic close packing CCP बोलो, या FCCC एक ही बात है, और FCCC या CCP में particles corners पे और फेस्ट सेंटर पे तो total particles कितने हो जाएंगे सर, 4 हो जाएंगे और साथ में क्या बोल रहा है, आज FCC में total particles 4 है तो यह बोल रहा है, P जो है, वो one third of tetrahydral going total particles 4 है, तो जो P होगा, वो TV होगा और वो हो जाएगा 8, उसका बोल रहा है, one third तो यह कितना हो जाएगा, TV, TV कितने है, eight उसका one third, तो यहां से अपने यह कितना आजाएगा, two तो यहां से सर अपने पास आएगा, P two by three q इसको LCM लेके solve करेंगे, तो यह आपका आएगा, P two q three तो अपना इसका option correct हो जाएगा, third option अपने यहां पे correct हो जाएगा, चले आगे हाँ तो सर अपन आप इस question में बात करते हैं 16 में, the composition of sample of worst side is F e.930, what percentage of iron is present in the form of F e plus three? Sir, actually में इस defect से related है, अपने जब इसको defects के pointing देखा, तो यहां पे इसको F e.930 di इसमें actually में F e, 2 oxidation state की form में, plus two में, plus two में, plus three में. ऐसा question सर अपने redox में भी बात करते हैं? तो sir, इसको में simplest way में change करना चाहूँ, 100 से multiply करूँ, तो यह 93 और यह 100 अगे. यहां से मैंने बोला, में को जो लिखा लगा है, उसको x माल हूँ, तो मैंने F e plus three वाले को x माल लिया, F e plus two वाला कितना हो जाए रापता? 93 minus x. जी, sir. बोलें सभी बात है कि, sir? यह 93 minus x है, sir, actually, मैं. यह x assume किया है, तो यह total में से आप क्या कर दें, तो minus कर लें. अब simple इसमें अपन oxidation का एक formula लगा सकते हैं, कि एक stable compound में जितने भी उसके elements है, उनके सब के oxidation number का sum 0 होगा है. तो मैंने F e के लिए बात की, यहां पे plus three वाले कितने थे, x थे, plus two वाले कितने, 93 minus x, oxygen 100 है, एक पे minus two, total पे zero, यहां से बात करूं मैं, three x plus 186 minus two x minus two hundred is equal to zero. यहां से अपन calculate करेंगे, तो x आएगा आपका 40, x का मतलब अपन F e plus three की बात करना है, तो यहां पे plus three वाले का percentage चेक करना था, तो यह percentage कितना आजाएगा आपका खुद का जितना आपका 40, upon total 93 into 100, सर इसको अपन जैसे ही solve करेंगे, तो अपना सर यह अरां यह 15 मालो, तो 15, 60, 90 के something आता है, तो सर यहां से अपन यह करें, around 15.05 percentage के approximately आएगा जाएगा, तो इसको में माल ले तो sodium chloride type structure है, और सर ना-Cl के लिए होता तो FCC है, लेकिन इसमें na plus octahedral void पे होता है, edge center पे होता है, तो इसलिए यहां पे जो ratio आता है, इसका rna plus plus rcn minus का relation, वो a by 2 आता है, जी सर, सही बात है, तो आपको edge length पुछिए, तो simple सा है, cate line की radius देर की, a line की radius देर की, सर, ये 101, ये 181, a by 2, इसको add करेंगे 282, इसका सर, आपन edge two times करेंगे 282 into 2, that is a, ये कितना आजाएगा सर, 564 आजाएगा, ये 4th option ही correct, चोटा सा question है, यार रखे, NACL FCC होते हुए भी यहाँ पे relations का ये होता है, इसका ये होता है, इसका ये होता है, इसका ये होता है, next question क्या बुल रहा है, next question बोलता है, compound of XY crystallizes in CS-CL type lattice, with unit cell edge length of 480 picometer, the radius of X plus and Y minus ions will be irrespective laid, जी सर, देको cesium chloride structure है, इसमें CSM plus ion कहाँ पे होता है, body center पे, और chloride ion कहाँ पे होता है, सभी corners पे, तो इसमें आपको दे रहे है, as length, किनारी के लंबाई दे रहे है, 480 picometer, तो मैं लिख सकता हूँ R plus plus R minus is equal to root 3 A by 2, मतलब आपन ने ये जो आपनने बात किये, ये BCC के लिए बात किये, BCC में होता है, root 3 A is equal to 4 A, लेकिन आज ion साना गलत check करना है, तो 2 R plus plus 2 R minus है, यहां से 2 अपनने common लिखा ला, यहां आया R plus plus R minus is equal to root 3 A, इसको solve किया, तो जैसे आपको समने बता है, R plus plus R minus root 3 A by 2 आना चाहिए, यहां आपन को यहां पर दे रखा है, 480 Pm, जैसे यहां से मैं बात करो, R plus plus R minus is equal to root 3, 480 upon 2, जैसे यह root 3 होता है, 1.732, जैसे इसको अपन solve करते हैं, तो सर यह around आपन को जो मिल रहा होता है, तो कितना मिल रहा होता है, around 415 मिलेगा, क्योंकि यहां से कड़ेंगे, 0.9 times cut हो रहा होगा, around आपन देखेंगे, 415 something मिल रहा होगा, सर आप यह question बहुत अच्छा question है, क्योंकि आप रेडियस एड करोगे, 415 और स्वराल अची, अप अच्छे गलती क्या कर जाते हैं, क्योंकि जो option अपनको 415 बला मिल गया, वो सही है, तो यहां पर देखा, इनको एड किया 415 नहीं है, लेकिन इन डॉनों में आएगा, तो सर्थ अब क्या करेंगे अपन, अब अपन इसका limiting radius ratio से करेंगे हो रहा है, और season chloride के लिए limiting radius ratio क्या होता है, अपन इसमें डायरक्त यह बोल सकते हैं, कि एनाइन की radius क्याइन से ज्यादा होता है, यह बिल्कुल सही है, क्योंकि वो points में आता है, points में आ रहा है, इसका मतलब यह ज्यादा है इससे, तो अब आपन को क्या दे रहा है, पहले r plus, फिर r minus, यह कटा है, यह ना है, यह कटा है, यह ना है, मैंने क्या बोला, r plus और upon r minus points में आ रहा है, इसका मतलब अपन क्या बोल रहे है, r minus बढ़ा रहा है, r minus से बढ़ा किसमें है, r plus से इसमें, तो आतो फोवर 15 दॉनों में रहा था, क्योंकि r minus बढ़ा चाहिए, तो अपना second option यह पे correct है, जी sir, चले सर आगे, next question की बात कर दें, QC19 How many unit cells are present in 10 gram of crystal AB having rock salt type structure, rock salt type structure की बात कर दें, NACL sticks रहे है, इसमें simple सा question है, अपनको NACL बोला है, FCC unit cell के लिए बात कर रहे है, यहां पे अपनको क्या लिकाल रहा है, how many units cell, तो उसमें अपनको यह पता होता है, कि जो 4 constituent atoms होते हैं, जो भी उसके constituent particles, उससे 8 unit cell बनती है, सही बात है sir, तो मेरे को जो जानकारी दिये, information दिये, मेरे इसमें mole को लेके आ रहा है, मेरे को 10 gram से molecular weight दे रखा है, मोल्स लिकाल रहा है, फिर atoms जो इसके constituent particles हैं, उसके बात कर रहा है, मैंने यहां पे बोला, और total number of particles की यहां पे बात कर रहा हूँ है, क्योंकि यहां पे consequent particles के respect में आपन बात करते हैं, तो मैं यहां पे इसको बोल दू, 10 upon 60 into Na, सही बात है sir, 4 atoms यह unit cell है, तो इतने से कितनी होगी, simple हो बच्चो वाले चूपी, into Na, इससे आ जाएगी अपनी unit cell, 1 by 4 into 10 upon 60 into, Na की जगे, 6 मान लेता हूँ है, into 10 is to power 22, अग्रेटर नमबर 6.02 ती रही है, लगी केपुलेसिंगे 6 मान सकते हैं, इससे ही यह जाएगा, तो सरी आएगा, बान upon 4, 0.25 into 10 is to power 3, और किस पॉर्म में अंसर मांग रहा है, तो इसको अपन ऐसे भी लेख सकते हैं, 2.5 into 10 to power 22, बिलकु लेख सकते हैं, तो इसको अप्शन हो गया, और तो वोर्म उप्शन अपना, चले सर आगे, तो सर अपन नेक्स क्वेशन अबर 20 देखते हैं, क्लोस पैक टिकेट हैं, क्लोस बेक्ट केटायन मतलब सर अपन नेकल के इसाब से बात कर रहे हैं, जी सर, यहापे अपन पो बोला है, सॉलिड है, 75-Pico-Metre Radius, वाट वुट वीड़ीए, मैक्सिमम मिनिमम साइज अपन अनायन, क्लोस बेक्टायन की दीए, वाइट से 0.414, थर्ड लेते हैं, 0.414 से 0.732, और फोर्थ लेते हैं अपना, 0.732 से 1, और साथ इनके लिए अपने पास पे coordination number क्या क्या आएगा, coordination number रहेगा इसका 3, प्लेनर triangular इसका 4, TV की बात करता है, इसका 6, और यह क्यूबिक के लिए 8, अपन एने सेल की बात करने हैं, तो अपना यह वाला बात करने हैं, यहाँ पे अपने बोला, आर एने प्लस या आर प्लस बात करनू, सर सिंपल में यहाँ पे, आर प्लस बात करनू, और आर माइनस बात करनू, ते 0.414 से 0.732 रहेगा, तर मेरे को आज R-qa में 25-2 Mb ये याद रखना है पहले पूछा है पहले maximum पूछा है पिर minimum यज्दी ये maximum चीह है तो minimum value होगे और ये minimum चीह है to maximum क्योंकि denominator में ना रहा है तो R- maximum क्या है अज़ आखना 75 जो भी अपन बात कर रहे है उपन पॉइंट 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 414 और यसे अपनेको यदि आण मैनस मिनिमम चाहिए तो 75 अपने पॉइंट 732 इसकी अकॉर्डिंगली सर्थ पन इसको सॉल्ड करेंगी क्या वैल्यूज आई पीसर सॉल्फ करने पर तो इसकी वेल्यू आएगी 181.2 तो पीको मेंटर और नीचे वाले की वेलियो है कि बन जीरो टू पॉइंट ज्यान लेकिया सब्सक्राइब अपना बच गए है चलो ठीक है बढ़िया बात है इसके अपना दो चार्मिनेट बच गए है चलें पर्स्ट ऑप्शन इसका अपना अंसर है next question की बात कर दो है 21 in kilsim fluoride unit cell the codonious number of fluoride ion in fluoride ion का आपको codonious number of fluoride ion का आपको last question में बिता दिया kilsim plus 2 ion कहां पे present होता है fcc के लिए और fcc में number of atoms कितने होते है four और जो fluoride ion है वो कहां पे होता है tata-adeloid को tata-adeloid कितने होते number of atoms से two times यह जिन अपने लिए two F ू पन सर उसके according लिए बात कर रहें आपको इसमें kilsim plus 2 ion है वो किस से occupied है चाहुत तरब से fluoride ion से और यह और थो fluoride ion है वो सभी kilsim plus 2 ion से occupied है तो आपको किसका कोडिनेशन में पूचा है फ्लोराइडायम के डिरेक्ट टच में जो पार्टिकल से that is the coordination member समनते संख्या और 4 CA plus 2 से surrounded है तो इसका मतलब अपना चार आएगा अब यहां भी ध्याना के चार आएगा तो यह नहीं सर तोड़ता गया चार टोटल एक्टम से surrounded है वो option 3 में है जी सर चले सर आगे next question के बात कर लेते 22 total number of carbon atom in diamond unit cell diamond unit cell में number of carbon atom कितने यह आप से पूच्छ है सर यह बहुत important है diamond unit cell के जब आपन बात करते हैं तो बच्छों को भी पता होना चाहिए के items conners पे तो ही जो बात कर रहे हैं साथ साथ 50% of tetrahydral void होते हैं जी सर तो यदी अपन FCC unit cell के according बात कर रहे हैं तो conners और face center के कारण 4 आ जाएंगे जी सर अब tetrahydral void सारे होते तो 4 का 2 times 8 होता है लेकिन 50% of tetrahydral void होते हैं तो हाप हो जाए ना तो FCC के तारम कितने आए 4 और plus 50% of TB 4 तो total particles कितने होते हैं इसमें 8 होते हैं इसमें एपने इंपोर्ड़न अब इस 50% of TB जाना चले आगे next question सर बहुत अच्छा question है how many statements are correct सर ये question तभी हो सकता है जब आपन वो एक-इक statement की complete जब रहा है पूरा theoretical portion discussion के ले लिया गया है लेकिन जो theoretical portion है वो इसके लिए ले लिया गया है बात करें सर अपनका बोल रहा है in an anti-fluoride structure. Anti-fluoride का मतब सर अपन की बात करें? NA2O की? मिलको सर. क्योंकि fluoride structure तो क्या होती? CAF-2O क्या हो गया? reverse हो गया, रिवर्स हो गया. इसको क्या होते? Anti-fluoride structure. anion forms FCC lattice, and cations occupy all tetraindles. तरही बात है, अपने crystal system में देखा ता, किस तरीके से बन रहा है, तो sir, इसका ये option तो अपना correct है, इसने पुछा कितने correct हैं, second, देखते है, if the radius of tata n and ni r, this one, then coordination number, sir, अभी अपने coordination number से related बादे, radius ratio अभी सर ने बताया था, मेरे को यहाँ पे r plus upon r minus check करना है, 0.3 upon 0.95 check करूंगा, तो sir, ये मेरे ख्याल से 0.389 something कुछ इस तरीके से आ रहा होगा, ये 0.225 से की range से, इस range बे आएगा, sir, ठीक है, 0.225 से 0.4 बन खो, sir, इसका में को जहां तक जहान आ रहा है, 0.38 something आ रहा होगा, और इसके लिए coordination नम्मर अपना 4 होता है, ये अभी अपन चेक करके आए, इसका में स्टेट्मेंट भी करेक्ट है, फिर बोलता है, an atom and ion is transferred from lattice side to an interstitial position, सही बात है, फ्रेंकल डिफेक्ट में एक जो cation होता है, वो कुद के इस तान, पोजिशन से displace होके, अंतरावकाश में आजाता है, और आप ए घनत लो, density में कोई फर्क नहीं पड़ता है, इस statement अपना सही है, next बोलता है, density of crystal increases in shot की defect, गलत बात है, क्योंकि shot की defect में क्या होता है, number of cation and number of anion, equal number में crystal से miss होते हैं, इस dicumetry defect की बात करते हैं, पर fair form में लिकलता है, तो यहां पे density कम होती है, और यह बोल रहा है, increase हो रही है, तो यह wrong है, ab center is responsible for yellow color of defective genetics, तो यह बहुत अच्छा question है, ab center अपन बोलते हैं, कि जब कोई negative ion चला गया, तो उसकी जगए electron आ गया, उससे ab center बोलते हैं, four-band genster नामक scientist में बनाया था अपने पास में paramagnetic nature और हिम के लिए responsible होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, कि सर्फ metal access defect, metal access defect due to intensity of cation, इसलिए सर्फ आपन बोलते हैं, कि जब जब जडएनों को अपन change भी करते हैं, ब्रेक करते हैं, तो यह आपका जडएन प्लस तू, प्लस हा पोटू, प्लस तू, प्लस तू, तो यह सर्फ जो आ रहा है, वो at center के current नहीं आ रहा है, जैसा सने बताया, अंतराकाशी दनायां का धातू अधिक्ये दोश है, metal access defect due to interstitial cation, interstitial cation, पे क्या हो जाएगा, cation आ जाएगा, interstitial site पे, और जो electrical neutrality है, उसको maintain करने के लिए, इंटरstitial site पे, अन पे लेक्रोल है, जिस जो color के लिए क्या होगा, responsible, तो app center नहीं है, यहां पे important रहता है, तो यहां पे app center नहीं है, यहां पे आपने जो बात की है, वो मने आपको सम्झा देने, app statement is, cation chloride type of crystal, BCC structure of animal, देखो कि cation chloride मैं नहीं बिताया था, cation plus नहीं वो कहां पे रहता है, इसकोरान से तोट होगा है 1234 साही होगा है राध को कर लेदे लुए किस है को भी ऑपने banget ऍते तो पुरा नीति मिसमें यह ज़िस अपने पूरा चेप्टर साइसे घर डिवुञदemyills तो सर इस कोईशन के बात करते हैं शौट की डिफेक्ट में इंवाल बट वाल अफ दा अलोई मतलब शौट की तुरुटी निम्ड में एक के अलावा सभी में शामिल है इसकी बात की है यहां से सर अपने जीश को थोड़ा सा चेक करें तो अपनको यह पता है शौट की डिफेक्ट में पेयर में गायब होता है धनायन और रिनायन तो अपर एम एकस को बोला है मतलब एम प्लस तू प्लस टू एक्स माइन दो है तो केटायन एनायन दो तो तो बंच रैशी होना ची इस डिपेक्ट में और यहां समय और कि अपने और वालग होता है कि पायर फॉर्म में कैसे अलोग हुआर बात करें जा इसका फूर्थ ऑक्शन और देख लेता है रिसे अपने पूरा सॉलीड इसमें इंक्लूटिए आपको थोड़ा सा रिवाइस करने का ट्राय किया है एक बार इंके क्वेशन्स दुबारा देखना अब आपकी अप्रोच किया होनी चीब क्वेशन पढ़के साथ साथ इनके theoretical points को देखो जिससे आपका complete topic कि दिया हो तो यह अपना solid state था अपना फिर next गुरुनिती गुरुनिती 15 में मिलेंगे सराज के लिए इतना काफी है ओके थेंक्यू जैसी अग्सी अग्सी ऑल्ली बरी पैस्ट